मैं मसीही होने के नाते इस बार का जो 2024 का Olympics जो पेरिस में आयोजित किया गया है, उसको मैं boycott करूंगा कंप्लीटली, मैं उसे नहीं देखूंगा। वजह आप पूछोगे क्यों, तो मैं आपको बताता हूं। Opening ceremony में आपने देखा, और ये अब न्यूज़ में ट्रेंड कर रहा है कि असल में हुआ क्या है। जो एलजीबीटी की कम्युनिटी है, यानी कि जो लेस्बियन, गे, ट्रांसजेंडर, इन लोगों का जो कम्युनिटी है, इन्होंने परफॉर्मेंस किया opening ceremony में। तो ये परफॉर्मेंस का कंप्लीटली ये लोग रिप्लिकेट कर रहे थे, यानी कि पूरी तरीके से जो Leonardo da Vinci का जो Lord Supper, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का जो Lord Supper का जो पेंटिंग है, जो पेंटिंग बनाया गया, उसका कंप्लीटली उसको वहां पर रिप्रेजेंटेशन किया गया है। उन लोगों का थीम लव, एक्सेप्टेंस, लिबर्टी, चाहे जो भी हो, उन्होंने प्रभु यीशु मसीह के तरफ जो blasphemy जाहिर किया इस एक्ट से, और जिससे हम मसीहों को आहत हुआ, ये एलिमेंट सिर्फ नहीं, और बहुत सारे डेलिबरेटली उन्होंने किया, चाहे, चाहे वो व्हाइट हॉर्स का बोलिए और कुछ कुछ ऐसे गोरी इमेजेस बहुत सारे ऐसे थे, मतलब समझ में नहीं आता कि ये कौन ऑर्गेनाइजर्स लोग हैं जो इस प्रकार के घटिया चीजों का आयोजन कर रहे हैं। कितना सारा डिसेंट थीम्स लोग हैं उसे लेके आ सकते थे, लेकिन मसीहत को टारगेट करते। जो प्रभु यीशु मसीह का जो सेकंड कमिंग है, जो व्हाइट हॉर्स का, उसको भी दिखाया गया। और ऐसे बहुत सारे इमेजेस, एलिमेंट्स है जिसको आप अगर सिंबॉलिकली इंटरप्रेट करने जाओगे तो ईवल है, कंप्लीट ईवल है। इसीलिए मैं इसको boycott करूंगा, क्योंकि ये प्रभु यीशु मसीह को इन्होंने blasphemy किया है, बाइबल का मजाक उड़ाया है, मसीहत को ठेस पहुंचाया। और आज बहुत सारे मसीही कंपनी लोग, बहुत सारे मसीही लोग इस चीज को लेकर आपत्ति जता रहे हैं। जो भद्दा मजाक उन्होंने किया उसको आपत्ति जता रहे हैं, ट्वीट्स कर रहे हैं, और बहुत सारे स्पॉन्सर, ऑर्गेनाइजर्स, अ, बहुत सारे पार्टनर्स लोग अपना हाथ को पीछे कर रहे हैं कि इस बार वो लोग एसोसिएट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा मसीहत को चोट पहुंचा है। इवन एलोन मस्क तक कमेंट करता है। अब कुछ लोग यहां पर जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे, और एक दो जन, एक दो जन ने ऐसा किया, बाकी जितने भी वो तो अच्छे हैं, वो तो ठीक है, जो इवेंट्स है, स्पोर्ट्स, ये सब चीज़ें तो अच्छे होंगे वहां पर।
आपका आर्ग्यूमेंट मैं एक्सेप्ट करता हूं, ये सभी जन ऐसे नहीं हैं, और मैं ये भी मानता हूं कि बहुत सारे अच्छे मसीही भी वहां पर हैं जो Olympics अभी इस बार होगा। अंग्रेजी में जो इडियम है, don't throw baby with the bath water, यानी कि अच्छी चीजें भी हैं, तो कुछ बुरे चीजों के साथ में आप सब कुछ को क्यों डिस्कार्ड कर रहे हो। मेरा कन्विक्शन है कि मैं प्रभु को पहले रखूंगा। मेरा कन्विक्शन है कि इस बार मुझे आ, सही नहीं लगा जिस प्रकार से पूरे मसीह जगत में इस चीज को लेकर बहुत ही दुख और शोक और नाराजगी है, उसी प्रकार से मेरे अंदर में भी है। तो इसी को एक्सप्रेस करते हुए मैं इस बार नहीं देखूंगा। मैं पिछले बार का रोज देखता था, चाहे भले हमारा इंडियन टीम्स लोग अच्छा परफॉर्मेंस ना करे, लेकिन भी मैं पूरे देखता था मैं, और मुझे बहुत ही ज़्यादा इंकरेजमेंट मिलता था कि अपने मिनिस्ट्री में लेके, क्योंकि अपोस्टल पॉल ने भी, आप बाइबल में देखोगे Olympics को लेके, यानी कि जो एथेंस में, ग्रीस में जो शुरू हुआ, उसको मेटाफोरिकली Christian लाइफ के साथ में कंपेयर किया गया। तो मैं उसे देखकर मुझे अपने मसीह जीवन के लिए भी बहुत प्रेरणा मिलता था Olympics को देखकर। लेकिन इस बार का मैं नहीं देखूंगा, मैं ज्वाइन करने जा रहा हूं दुनिया के हर एक मसीही जो इस बार का Olympics को boycott कर रहे हैं, मैं भी उसमें शामिल हूं, मैं नहीं देखूंगा। हम मसीहों को जैसा वचन में बोला कि नफरत करते हैं, क्योंकि शैतान जानता है कौन सच्चा है, कौन सही है, कौन परमेश्वर है। इसीलिए हमेशा देखोगे अब मॉकरी, अटैक, blasphemy मसीहत के ऊपर में ही होता है। क्यों? Because प्रभु यीशु मसीह ने वचन में ऑलरेडी कहा है, क्योंकि दुनिया मुझे नफरत करेंगे। क्यों? क्योंकि ईश्वर है वो, और ये दुनिया इविल सिस्टम, अनराइचियस, अनहोली। देखिए एलजीबीटी कम्युनिटी, मैं उनके बारे में इतना नहीं कहूँगा, फ्यूचर वीडियो में जरूर बताऊंगा कि ये लोग कौन है और बाइबल इस, इनके बारे में क्या कहता है। मैं उसके बारे में यहाँ पर विशेष करके टिप्पणी नहीं करूँगा। मेरा स्पेसिफिकली जो मेरा आपत्ति है, जो बहुत ही गंदा भद्दा प्रस्तुति उन्होंने किया, उसको लेकर मुझे आपत्ति है, तो इसीलिए मैं boycott कर रहा हूँ। आपका कन्विक्शन क्या है, आप देखना चाहें देखिए, देखोगे तो कोई पाप नहीं करोगे। लेकिन मेरा कन्विक्शन कि मैं प्रभु को आगे रखता हूँ और सारे दुनिया के जो मसीही लोग के जो ऑफेंड हुए हैं उनके साथ में मैं ज्वाइन कर रहा हूँ और मैं नहीं देखूंगा इस बार का, जो भी हो जैसे भी हो। मैं, मैं बाकी को किसी को नहीं कहूँगा, आपको भी नहीं कहूँगा या अपने परिवार को किसी को नहीं कहूँगा कि आप देखो मत देखो, लेकिन मैं अपना पर्सनल, मैं अपना पर्सनल कन्विक्शन के हिसाब से मैं इस बार का बिल्कुल नहीं देखूंगा, एक भी मैच नहीं देखूंगा। This is my conviction and I am boycotting. धन्यवाद इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। God bless you.